सातवां महीना चढ़ गया फिर भी पेट छोटा है। अगर ये सेम चीज़ें आप भी सोच रही हैं, आपको भी सभी लोगों की तरह ऐसा लगता है कि जिस महिला का भी pregnancy में पेट छोटा है उसका बच्चा कहीं ना कहीं हेल्दी नहीं है या उसका वज़न कम है, लंबाई कम है। और अचानक से माइंड में ये चीज़ें भी आती हैं कि जिन महिलाओं का पेट बहुत ज़्यादा बड़ा निकलता है, हेवी सा निकलता है, इसका मतलब है कि उसमें बच्चा 3 केजी से ऊपर है और उसकी लंबाई चौड़ाई ओवरऑल कंप्लीट जो डेवलपमेंट है वो पूरी हो चुकी है। हे गाइज, क्या ये बात सच है कि छोटे पेट के अंदर जो बच्चे होते हैं वो डेवलप नहीं कर पाते हैं, बड़े पेट के अंदर सारी चीज़ें बेहतर होती है? गाइज, इस वीडियो के अंदर आपके मन में बहुत बड़ा ये एक मिथ है, इसे मैं क्लियर करने वाली हूँ। छोटा पेट किसका संकेत है, वही साथ ही साथ बात की जाए बड़े पेट की तो ये भी किसके लिए जाना जाता है। ओल्ड वाइब्स की बातों को यहाँ पे की जाएगी। मैं अपने और कुछ मेरी स्वीट सी सब्सक्राइबर हैं उन सब के pregnancy में जिन्होंने जिन चीज़ों को एक्सपीरियंस किया उस बारे में बात करूंगी। छोटे पेट के लिए भी पहले चर्चा की जाएगी, उसके बाद बड़े पेट के लिए, ताकि आप वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा और ये जानिएगा जिन महिलाओं का बड़ा पेट है उनको बहुत खुश होने की ज़रूरत नहीं है। बड़े पेट के अंदर कौन-कौन से ऐसे लक्षण जो नज़र आ रहे हैं वो एक हेल्दी pregnancy के लक्षण नहीं है। समय रहते अपने डॉक्टर के पास मिलिए। कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो खतरे की भी घंटी हो सकती हैं। कुछ ऐसे लक्षण बताऊंगी छोटे पेट के अंदर, अगर वो मैच हो रहे हैं तो सारी चीज़ें ठीक है, और अगर वो लक्षण नहीं मिल रहे हैं आप में तो आपको भी कहीं ना कहीं एक डॉक्टर से मिलने की ज़रूरत है। तो चलिए कंप्लीट जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। गाइज, मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Primemom चैनल। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइज। इस, अ, चैनल पे मैं अपनी pregnancy के जर्नी को आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। यहाँ बात करते हैं छोटा पेट किन किन महिलाओं का होता है। छोटा पेट किसी भी महिला का हो सकता है। आमतौर पे ऐसा कहा जाता है कि अगर महिला की लंबाई ज़्यादा है तो भी मे बी चांसेस है उसके पेट छोटे नज़र आने का। या ये भी कहा जाता है कि अगर आप अपनी pregnancy के अंदर बैलेंस डाइट नहीं ले रही हैं तो भी पेट छोटा हो सकता है। या ये कहा जाए कि एक महिला के शरीर का बनावट कुछ इस तरीके से है कि उसका पेट छोटा ही रह गया। या ये भी कह सकते हैं कि जो बच्चा है वो नाभि के बहुत नीचे में है, जिस वजह से महिला का पेट बड़ा नहीं दिखता, वो छोटा ही दिखता है। बहुत सारे कारण होते हैं छोटे पेट के अंदर। अब लक्षण गिनाऊंगी। पहला लक्षण, अगर चौथे महीने के बाद से बच्चे की हलचल आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका, अ, सातवां आठवां महीना जा चुका है, नौवां महीना जा चुका है, बच्चे ने हेड डाउन कर लिया है, बच्चा time to time baby kicks दे रहा है, आपको पेट के किसी भी हिस्से में अजीब तरीके का दर्द की समस्या नहीं है, pregnancy ठीक चल रही है, तो it means आपके बच्चे का वजन, लंबाई, चौड़ाई सब कुछ बेहतर है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, तो इसलिए घबराइए नहीं। कई बार महिलाएं टोक देती हैं कि आपका पेट छोटा है, देखकर लग रहा है कि आपका पांचवा छठा महीना है और आपका टाइमिंग 36 वीक चल रहा है या आठवां महीना चल रहा है, तो वहाँ आपको थोड़ी सी घबराहट या टेंशन होने लगती है। किसी के कहनी सुनने वाली बात पर बिल्कुल मत जाए। आप हर वीक या हर 15 दिन या हर महीने डॉक्टर से जाती है ना, कंसल्ट करती हैं, उसी टाइम डॉक्टर से ही पूछ लीजिए। जो भी अपने मन में डाउट है, घर ही पे अपने सवाल की लिस्ट रेडी रखिए, क्योंकि डॉक्टर के पास बहुत कम टाइम होता है ना। तो आप जाइए, पहले से ही अपने दिमाग में रखिए कि ये ये वाली बात पूछ के रिलैक्स होनी है डॉक्टर के पास, तो जाकर पूछ लीजिए। अब बात करते हैं बड़े पेट की। आमतौर पे पेट आपका बड़ा है, बेबी किक्स आ रही है, आप खाना पीना डाइट सब कुछ अच्छे से ले रही हैं, it means pregnancy healthy है। लेकिन वहीं अगर आपने अपनी pregnancy के अंदर चीनी की मात्रा ज़्यादा ली, या फिर ऐसा हो सकता है कि नया पे आपको थायराइड की समस्या हो गई, शुगर की समस्या हो गई, तब तो दिक्कत वाली बात है। चाहे पेट बड़ा ही क्यों ना हो, बच्चे के स्वास्थ्य के ऊपर कुछ ना कुछ में भी चांसेस हो सकती है। इसलिए टाइम टू टाइम चेकअप करवाइए। Pregnancy के अंदर थायराइड की भी चेकअप करवाइए, शुगर की भी, क्योंकि अधिकतर देखा जाता है जिन भी महिलाओं को, मतलब कि आपको जब पहले से आपको कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन pregnancy के पाँचवें या छठे महीने के बाद से किसी-किसी महिला को शुगर की समस्या, नया बीमारी होने लगती है, थायराइड की समस्या होने लगती है, तो इस दौरान वो चेकअप करवाते रहेंगी, उनको पता रहेगा कि शरीर के अंदर सभी चीज़ों की जो भी है वैल्यू है, वो सब कुछ कांस्टेंट है, सही है, तो इसका मतलब है कि चलो ठीक है सब।